गम ना कर ये जिंदगी बहुत बड़ी है, गम ना कर ये जिंदगी बहुत बड़ी है, चाहत की महफिल तेरे लिए सजी है, चाहत की महफिल तेरे लिए सजी है। एक बार मुस्कुराकर तो देख, खुद तकदीर तुझसे मिलने के लिए खड़ी है। नमस्कार, मैं संध्या जोशी और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपके अपने channel that is the Ajai Bhambi channel, ABC channel, जिसमें हम आपके भाग्य से जुड़ी, आपके जीवन से जुड़ी बहुत सी खास बातें बताते हैं, बहुत से ऐसे विषय के बारे में बताते हैं जो सिर्फ और सिर्फ आपके लिए हैं। हमने आपको इससे पहले भाग में बताया था सूर्य के बारे में, किस तरीके से उसकी कथाएं, कहानियां आपके जीवन से जुड़ी हुई हैं, क्योंकि कहानियां भी तभी जिंदा दिल रह सकती हैं जब तक हम उसे बनाए रखते हैं। दूसरे भाग में हमने आपको बताया कि किस तरीके से सूर्य का प्रभाव रहता है भावों पर, किस तरीके से उसका प्रभाव रहता है। आज के इस विशेष कार्यक्रम में हम जानेंगे किस तरीके से सूर्य का प्रभाव रहना वाला है बारह राशियों पर। तो ये सब जानने के लिए हमारे साथ है world famous astrologer doctor Ajai Bhambi ji. तो चलिए बिना देर करे उनका स्वागत करते हैं। बहुत बहुत स्वागत है सर आपका।
नमस्कार।
नमस्कार। क्योंकि सूर्य जो है हमारे जीवन में एक बहुत ही बड़ा आधार रखता है, इसका एक प्रथम रूप होता है। यह हमें शक्ति, मान, सम्मान और उपाधि तो दिलाता ही है, साथ ही हमारे जीवन में एक मार्गदर्शक भी बना रहता है। लेकिन अब बारह राशियों पर इसका कैसा रहेगा प्रभाव, आइए वो जानते हैं। सबसे पहले बात करेंगे मेष राशि के बारे में, किस तरीके से रहने वाला है सूर्य का प्रभाव।
इस राशि का जो स्वामी है मंगल है, सूर्य मंगल मित्र हैं, तो यहाँ पर सूर्य और भी प्रभावशाली हो जाता है।
जी।
इसके अलावा जब सूर्य मेष राशि में होता है तो ऐसा व्यक्ति बहुत अदम्य साहस वाला होता है, पराक्रमी होता है और अपने लक्ष्य को प्राप्त करने वाला होता है, संकल्पवान होता है, धनवान होता है और जीवन में बहुत उन्नति प्राप्त करता है और उसको बहुत मान सम्मान मिलता है। और अगर राजनीति में हो या ब्यूरोक्रेसी में हो तो टॉप पर जाता है, बिजनेस में भी बहुत सफल रहता है और जीवन में उच्च आदर्श स्थापित करता है, विद्वानों का स्वागत करता है, सम्मान करता है और जीवन में एक अपने जो भी लक्ष्य साधता है उसको आसानी से प्राप्त कर लेता है।
जी। तो ये बात थी मेष राशि के जातकों पर सूर्य का प्रभाव। सूर्य का प्रभाव मेष राशि के जातकों पर उच्च का रहता है। ये उनके जीवन में उन्हें मान सम्मान तो दिलाता ही है, साथ ही उन्हें एक ऐसे स्थान पर भी लेकर आ जाता है जहां उन्हें हर चीज अच्छी मिलती है, सफलताएं मिलती हैं उन्हें, उनकी मनोकामनाएं जरूर पूर्ण होती हैं। वो ब्यूरोक्रेसी, राजनीति इस स्तर पर बहुत ही उच्च पर रहते हैं और अपने जीवन में हर सफलता को प्राप्त करते हैं। अब जानते हैं वृषभ राशि के जातकों पर कैसा रहता है सूर्य का प्रभाव, आइए जानते हैं। जी सर।
वृष राशि में सूर्य का प्रभाव जानने के लिए थोड़ा सा वृष राशि के स्वरूप को जानना पड़ेगा। वृष जो राशि है उसका स्वामी है शुक्र।
जी।
तो शुक्र और सूर्य में उतनी अंडरस्टैंडिंग नहीं है, तो यहाँ पर सूर्य थोड़ा असहज हो जाता है। जब सूर्य असहज होगा इसका मतलब यह हुआ कि वो उसमें वो जो अपनी क्वालिटीज़ हैं, जो क्षमताएं हैं, वो काफ़ी कम हो जाएंगी। तो तो शुक्र के प्रभाव से थोड़ा सा उसमें नेगेटिविटी आएगी। तो यहाँ पर व्यक्ति को पारिवारिक उलझनों से झेलना पड़ता है, कभी-कभी संतान पक्ष से भी प्रॉब्लम हो सकते हो, हो जाती है, धन को लेकर भी एक दिक्कत रहती है और बीच-बीच में उसकी समझ में नहीं आता कि उदारता से काम ले या संकीर्ण हो जाए, तो कन्फ्यूज़न का भी दौर रहता है और कभी-कभी आपस में झगड़े फसाद भी हो जाते हैं, प्रॉपर्टी को लेके भी इश्यूज हो जाते हैं।
जी।
तो यहाँ पर सूर्य बहुत कंफर्टेबल नहीं रहता, जबकि और ग्रहों का उसको सहयोग ना मिले।
तो ये बात थी वृषभ राशि के जातकों पर कैसा रहता है सूर्य का प्रभाव। उन्हें कहीं ना कहीं एक दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि वृषभ राशि के जातकों का स्वामी है शुक्र, तो जिसकी वजह से एक तालमेल नहीं बैठ पाता है, पारिवारिक जीवन में भी सुख नहीं मिल पाता है, प्रॉपर्टी से भी संबंधित परेशानियां हो सकती हैं। तो इसलिए सूर्य का प्रभाव ज्यादा अच्छा तो नहीं रहता, बट ठीक ठीक रहता है वृषभ राशि के जातकों के। बात करेंगे और जानेंगे मिथुन राशि के जातकों पर कैसा रहेगा सूर्य का प्रभाव, आइए जानते हैं। जी सर।
तो मिथुन जो राशि है उसका स्वामी है बुध, और बुध और सूर्य का एक अच्छा तालमेल है और जिसकी हम बात करते हैं बुध आदित्य राजयोग, ये सूर्य और बुध के मिलने से बनता है।
जी।
लेकिन हम यहाँ पर ऐसा नहीं मान के चल रहे कि बुध साथ में है या नहीं है, हम राशि के स्वरूप से जानने का प्रयास कर रहे हैं। तो बुध राशि में जब सूर्य होता है तो ऐसा व्यक्ति इंटेलिजेंट होता है, अंडरस्टैंडिंग होता है, बड़ा शार्प होता है, जीवन में बहुत तरक्की करता है, विद्वानों का सम्मान करता है, उच्च पद को प्राप्त करता है और जीवन की जो भी मुश्किलातें होती हैं उनको आसानी से हल कर लेता है। परिवार के प्रति काफ़ी आसक्त रहता है, परिजनों के लिए जो भी कर सकता है अपनी ओर से करता है और जीवन में अच्छा स्थान भी प्राप्त करता है और समाज में उसका काफ़ी मान सम्मान भी उसको प्राप्त होता है।
करता है। तो ये बात थी मिथुन राशि के जातकों पर, क्योंकि मिथुन राशि के जातकों का स्वामी है बुध, तो बुध है उनका स्वामी और सूर्य, जिससे कहीं ना कहीं उनको एक मान सम्मान मिलता है, अच्छे पद पर जा सकते हैं, परिवार में साथ ही दोष दोस्त रिश्तेदारों में भी एक प्यार बना रहता है, कहीं ना कहीं उन्हें अपने जीवन में एक सफलता मिलती ही रहती है, अपने महत्वपूर्ण कार्य में भी वो सफल होते हैं। इसी के साथ अब जानेंगे कर्क राशि के जातकों पर कैसा रहेगा सूर्य का प्रभाव, आइए जानते हैं।
कर्क जो राशि है उसका स्वामी चंद्रमा है, सूर्य चंद्रमा में तो हम जानते ही हैं कि दोनों का घनिष्ठता है।
जी।
तो यहाँ पर सूर्य काफ़ी सहज रहता है, लेकिन कर्क राशि में जब सूर्य होता है तो आदमी हठी होता है, ज़िद्दी होता है।
जी।
अगर उसकी हठ नेगेटिव है तो उसको जाहिर है कि दिक्कत होने वाली है, लेकिन अगर वो संकल्पवान हो जाए तो फिर उसे जीवन में बहुत आगे बढ़ने में सफलता प्राप्त होती है। ऐसा व्यक्ति पारिवारिक होता है, यानी परिवार के प्रति काफ़ी कुछ करने का होता है, डोमेस्टिक होता है। डोमेस्टिक भी नहीं कह सकते, परिवार के प्रति जिसकी आस्था हो, अपने परिवार को ऊंचा उठाना चाहता हो, उनके लिए वो बहुत दूर तक जा सकता है। लेकिन उसकी जो ज़िद है वो उसके लिए कभी-कभी चिंता का विषय हो जाती है। जब वो हठी हो जाता है तब वो अपने लिए संकट पैदा करता है, संबंधों को ख़राब भी करता है। कई बार ज़्यादा इमोशनल हो जाता है, वहाँ इमोशनल हो जाता है जहाँ पर उसको बुद्धि से काम लेना चाहिए। तो ये थोड़ी थोड़ा सा द्वंद्व रहता है, लेकिन कुल मिलाकर ऐसा व्यक्ति अपना समाज में स्थान बनाने में निसंदेह रूप से सफल होता है।
तो ये बात थी कर्क राशि के जातकों के बारे में, क्योंकि कर्क राशि का स्वामी जो है वो चंद्रमा है, जिसके वजह से आप हटी हो सकते हैं। तो इसके लिए आपको सतर्क रहना पड़ेगा, सावधान रहना पड़ेगा, किसी भी चीज के पीछे पड़ना नहीं है, हर चीज को प्यार से और अच्छी साझेदारी से समझ के उस चीज का निर्णय लेना होगा। परिवार में आप बहुत कुछ करना चाहते हैं, लेकिन कुछ चीजों की वजह से आप रुक जाते हैं, तो कुछ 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 बातों का आप ध्यान रखें। और अब जानेंगे हम सिंह राशि के जातकों पर कैसा रहेगा सूर्य का प्रभाव, आइए जानते हैं।
सिंह जो राशि है, सूर्य इसी का स्वामी है, तो अपनी राशि में तो फिर किंग है ही।
जी।
वैसे भी सूर्य को हम राजा बोलते हैं, तो ये पूरा सिंहस्थ होकर अपने आप को मस्त हो जाता है।
जी।
तो यहाँ पर जो सूर्य यहाँ पर होता है तो आदमी का व्यक्तित्व बड़ा विराट विराट होता है और जीवन में दयावान होता है, काइंड होता है, जस्टिस वाला होता है, न्यायप्रिय होता है, ज्ञानी होता है, ज्ञान के प्रति उसकी आसक्ता होती है और जीवन में एक ऐसा व्यवस्था क्रिएट करता है। उसके दो तरह के लक्ष्य होते हैं। पहले वो जीवन में खुद कुछ प्राप्त करता है, जब वो खुद कुछ प्राप्त कर लेता है तो फिर उसको शेयर करने में उसको दिक्कत नहीं है।
जी।
ऐसा व्यक्ति बहुत आगे बढ़ता है, राज्य से सम्मान पाता है, कभी शासक भी हो सकता है और उसका बहुत नाम होता है, सम्मान मिलता है, धन धान्य की उसके पास कमी नहीं होती और संतान पक्ष से भी उसे ठीक ठीक सहयोग प्राप्त होता है।
तो ये बहुत अच्छी बात है सिंह राशि के जातकों के लिए, क्योंकि उनका खुद का स्वामी ही सूर्य है। तो जब सूर्य स्वामी हो तो फिर कैसे कोई कमी रह सकती है, क्योंकि सूर्य आपको ज्ञानी बनाता है। इसलिए सिंह राशि के जो जातक होते हैं वो काइंड होते हैं, जनरस होते हैं, कॉन्फिडेंट होते हैं। उन्हें अपने हर कार्य क्षेत्र में मान सम्मान प्रतिष्ठा हर चीज प्राप्त होती है। वो अपने जीवन में हर लक्ष्य को प्राप्त करते हैं। परिवार में भी बहुत कुछ करना चाहते हैं और परिवार में करते भी हैं। उनका सिर्फ एक ही चीज रहती है कि कभी वो खुद कुछ बन जाए तब वो आगो, आगे लोगों को समर्थन कर सकेंगे, साथ दे सकेंगे। अब जानेंगे कन्या राशि के जातकों के लिए कैसा रहेगा सूर्य का प्रभाव, आइए जानते हैं।
कन्या राशि जो है वो भी बुध की राशि है। बुध, जैसा मैंने बोला, बुध और सूर्य में काफ़ी तालमेल है।
जी।
तो जब सूर्य इस राशि में होता है तो ऐसे व्यक्ति काफ़ी आशावान होते हैं और संभावनाओं के साथ चलते हैं। ऐसी संभावनाओं को तलाशते रहते हैं जिनको लोग तलाशना बंद कर देते हैं। उनकी विचारधारा ऐसी रहती है कि think big and act big, इस प्रिंसिपल पे काम करते हैं, बौद्धिक होते हैं, ज्ञान को प्राप्त करते हैं और जो ज्ञानी लोग होते हैं उनका सम्मान करते हैं, नई नई जगहों पर विजिट करते हैं। विपरीत लिंग के प्रति उनका कुछ ज़्यादा अनासक्ति उनकी बनी रहती है, आसक्ति बनी रहती है। इस इस कारण से उनको कुछ झंझट भी होते हैं, लेकिन कुल मिला के वो समाज के लिए बड़े उपयोगी होते हैं, परिजनों के लिए वो किसी भी हद तक जा सकते हैं और अपने को कष्ट में रह के भी उनको सुख देने का प्रयास करते हैं।
जी। बहुत ही सुंदर बात है कन्या राशि के जातकों के लिए कि वो अपनों के लिए कुछ भी कर सकते हैं, यानी अपने आप से बढ़कर वो दूसरों को मानते हैं। तो अपने को प्यार देना ये उनका सबसे पहला प्रथम भाव रहता है। साथ ही साथ यात्राएं भी कर सकते हैं, अपने जीवन में अच्छे ज्ञानी लोगों से जुड़ सकते हैं, कम्युनिकेशंस उनके बढ़ सकते हैं और अपने लक्ष्य को सिद्ध कर सकते हैं, प्राप्त कर सकते हैं। अब बात करेंगे तुला राशि के जातकों के लिए कैसा रहेगा सूर्य का प्रभाव, आइए जानते हैं।
देखिए, तुला राशि में हम बात करें तो हम यहाँ जो हम बातें कर रहे हैं, हम बताना जा, जा रहे हैं कि जो तुला राशि है उसका स्वामी है शुक्र, और शुक्र के घर में या भाव में सूर्य बहुत कंफर्टेबल नहीं होता, वैसे भी नीच हो जाता है।
जी।
तो जब कोई ग्रह ऐसी राशि में होता है जहाँ उसका बहुत अच्छा तालमेल नहीं होता तो उसकी जो मौलिक या बेसिक क्वालिटीज़ हैं वो घट जाती हैं।
जी।
तो यहाँ पर फिर जब आदमी जो मौलिक क्वालिटी घट जाती है तो वो मैनिपुलेटिव हो जाता है, तो मैनिपुलेट करता है। चूँकि सूर्य वाला आदमी मैनिपुलेट नहीं कर सकता, वो अथॉरिटी तो कर सकता है, मैनिपुलेट नहीं कर सकता, लेकिन जब वो मैनिपुलेटिव करेगा तो काउंटर प्रोडक्टिव हो जाएगा, तो फिर उसको लॉस हो सकता है, फिर उसको दिक्कत हो सकती है, फिर उसको बदनामी हो सकती है, उसका अपमान हो सकता है, फिर उसको दिक्कतें आ सकती हैं, मुश्किलें आ सकती हैं।
जी। बिल्कुल।
तो ऐसे व्यक्ति को कई जगह पर अपमानित होना पड़ता है। कई जगह पर ऐसी स्थिति आती है कि जहाँ पर उसे समझ में नहीं आता कि मैंने अच्छा किया था कि बुरा किया था। अगर ऐसी स्थिति में सूर्य कोई बहुत ही अच्छी जगह पर हो, जैसे लियो लग्न हो, तृतीय भाव में हो या छठे भाव में हो या दशम या एकादश भाव में हो, तो अलग बात है। वरना जनरली जब सूर्य तुला में होता है तो चूंकि राशि से उसका उतना कनेक्शन नहीं होता तो फिर उसकी अच्छी क्वालिटी काफ़ी एक्सटेंट तक कम हो जाती है,
नेगेटिव हो सकती। तो ये बात थी तुला राशि के जातकों के लिए, क्योंकि तुला राशि का जातक जो उनका स्वामी जो है वो है शुक्र। शुक्र और सूर्य का जो है तालमेल नहीं बन पाता, तो जिसकी वजह से क्या होता है कि कहीं ना कहीं कोई कमी रह जाती है। इन राशि के जातक प्रयास तो बहुत करते हैं, आगे बढ़ना चाहते हैं, पर क्योंकि सूर्य जो है साथ नहीं दे पाता, कुछ चीजें रह जाती हैं, कुछ बातें रह जाती हैं, वो अपनी बातें नहीं समझा पाते हैं और लोगों को, इसकी वजह से ये कमी तुला राशि के जातकों में रह जाती है। अब जानेंगे वृश्चिक राशि के जातकों के लिए कैसा रहेगा सूर्य का प्रभाव, आइए जानते हैं।
वृश्चिक जो राशि है इसका जो स्वामी है वो है मंगल।
जी।
मंगल सूर्य की मित्रता है, तो यहाँ पर सूर्य काफ़ी बलवान हो जाता है ऐसा आदमी साहसी होता है, निडर होता है, आत्मविश्वास से भरा हुआ होता है और जीवन में जो भी लक्ष्य साधता है उसको पूर्ण करता है। सहयोगी भी होता है लेकिन बहानेबाज भी होता है, बहाने भी करता रहता है बीच बीच में। तो ये उसका नेगेटिव एक पॉइंट है। लेकिन कुल मिलाकर ये सूर्य जब यहाँ होता है तो आदमी जीवन में बहुत तरक्की करता है और वहाँ से तरक्की करता है जहाँ पर संभावनाएं बहुत कम होती हैं। मतलब ऐसे दूर की कौड़ी ढूंढ के लाना ऐसे बोलते हैं। तो जहाँ पर उम्मीदें कम हो, जहाँ पर पॉसिबिलिटीज़ ना हो और बोले कि असंभव है, तो ऐसा आदमी वहाँ पर भी अपने को सफल होता है और परिजनों के लिए विशेष रूप से बहुत कुछ करता है और उनके लिए दिक्कतों को झेलने के लिए भी तैयार रहता है।
तो ये सुना आपने वृश्चिक राशि के जातकों के बारे में, किस तरीके से मित्रता बनी रहती है उनकी, क्योंकि उनका स्वामी जो है मंगल है। मंगल और सूर्य में आपस में मित्रता बनी रहती है। इसकी वजह से क्या होता है कि वृश्चिक राशि के जातकों के लिए वो अपने जीवन में मान सम्मान भी प्राप्त करते हैं, अच्छी उच्च शिक्षा में भी वो आगे बढ़ते हैं, अपने जीवन में परिजनों के लिए बहुत कुछ करना चाहते हैं, हर तरफ से आगे बढ़ते हैं, परिवार के लिए कार्य क्षेत्र में उन्हें हर तरफ सुख मिलता है। अब जानेंगे धनु राशि के जातकों के लिए कैसा रहेगा सूर्य का प्रभाव, आइए जानते हैं।
धनु राशि का जो स्वामी है वो है बृहस्पति गुरु, और गुरु के साथ सूर्य बड़ा कंफर्टेबल है।
जी,
तो यहाँ पर सूर्य बड़ा बलवान होता है, साहसी होता है, आदमी संयमी होता है, ज्ञानवान होता है और, और ज्ञानियों का आदर करता है, मान सम्मान अपना बढ़ाता है, औरों को मान सम्मान बढ़ाता है और जीवन में एक उच्च लक्ष्य प्राप्त करता है, माता-पिता की सेवा करता है और बच्चों को भी जीवन में आगे बढ़ाता है। और जब भी ऐसा व्यक्ति कोई भी लक्ष्य साध लेता है तो फिर उसके लिए उस लक्ष्य को तब तक उसे चैन नहीं आता जब तक उस लक्ष्य को प्राप्त नहीं कर, कर, कर लेता। और ऐसे व्यक्ति को जीवन में बहुत मान सम्मान, आदर, धन धान्य और सुख समृद्धि प्राप्त होती है।
ये बात करी थी धनु राशि के जातकों के बारे में, क्योंकि उनका स्वामी है बृहस्पति। बृहस्पति और सूर्य का एक तालमेल बना रहता है, जिसकी वजह से धनु राशि के जातकों को मान सम्मान भी प्राप्त होता है, धन धान्य से भी वो रहते हैं, उनके जीवन में हर सुख को वो प्राप्त करते हैं। किसी लक्ष्य की तरफ अगर वो बढ़ना चाहें तो जरूर उन्हें सफलता प्राप्त होती है। अब जानेंगे मकर राशि के जातकों के लिए कैसा रहेगा सूर्य का प्रभाव, आइए जानते हैं।
मकर राशि जो है यहाँ पर इसका स्वामी शनि है और शनि के घर में सूर्य, तेरे अंगने में <laughs> मेरे अंगने में तेरा क्या काम है, क्या था वो, क्या तेरे अंगने में मेरा क्या काम है, तो वही वाली स्थिति है, दोनों में बनती नहीं है।
जी। जी। मेरा क्या काम है।
तो सूर्य उतना कंफर्टेबल नहीं रहता यहाँ पर। तो ऐसे व्यक्ति को अपने को सिद्ध करना पड़ता है, अपने को प्रूव करना पड़ता है। ऐसे व्यक्ति के जीवन में ऐसी मुश्किलें आती हैं जिसकी आदमी, आम आदमी उम्मीद नहीं करता।
बिल्कुल।
ऐसे कई व्यक्ति मिल भी जाते हैं जब वो किस्से अपनी ज़िंदगी के सुनाते हैं कि मैंने ये भी किया, भाई के लिए किया, बहन के लिए किया, इसके लिए, पत्नी या पति के लिए के लिए किया, उन्होंने उसको रियलाइज़ नहीं किया या उसका सिला नहीं दिया। तो इस तरह की स्थितियाँ यहाँ रहती हैं, तो यहाँ थोड़ी दिक्कत आती है। लेकिन ज्योतिष का जो बहुत गहरे में संबंध है, गहरे में गहरे में जो उसका अर्थ है वो आध्यात्म भी है।
जी।
तो जब हमको जीवन में कुछ कष्ट आए जिनको हम सॉल्व ना कर पाएँ, तो हमें लगता है हमें कुछ आध्यात्म की तरफ जाना चाहिए, धर्म के साथ हमको जोड़ना चाहिए, ताकि हम उस जीवन की मर्म को भी जान सकें।
जी। तो ये बात थी मकर राशि के जातकों के बारे में, क्योंकि उनके लिए कष्टों का सामना उन्हें करना पड़ सकता है, उनके जीवन में कष्ट बढ़ सकते हैं, परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। कोई बात समझाने की कोशिश कर रहे होंगे तो वो कहीं ना कहीं उनके लिए एक नेगेटिव रिजल्ट दे सकती है, नकारात्मक हो सकती है, क्योंकि ये परेशानियां उनके जीवन से जुड़ी हुई हैं, क्योंकि उनके जीवन का जो स्वामी है उसका सूर्य से तालमेल नहीं बन पाता है, तो ये एक अनबन सी भी आ सकती है उनके जीवन में। जानेंगे कुंभ राशि के जातकों के लिए कैसा रहेगा सूर्य का प्रभाव, आइए जानते हैं।
कुंभ राशि जो है ये भी शनि की राशि है, लेकिन यहाँ पर सूर्य अच्छा होता है।
जी।
बड़ा अजीब बात है कि कुंभ जो राशि है उसका जो स्वरूप है वो मानवता की राशि है, वो ह्यूमैनिटी की राशि है। सूर्य का जो संबंध है वो भी ह्यूमैनिटी से संबंध है, सूर्य भी सबको रोशनी देता है।
जी।
तो ऐसा व्यक्ति औरों के लिए बहुत कुछ करता है, अपनों के लिए भी करता है, परायों के लिए भी करता है। इस झंझट में कई बार उसे मुश्किल मुश्किलों का सामना करना पड़ता है, कई बार उसे घर से विरोध का सामना करना पड़ता है कि तुम तो सबके लिए कुछ ना कुछ करते रहते हो, और जिनके लिए करता है वो सिला नहीं मिलता, उसको रिटर्न नहीं मिलता, लेकिन उस परवाह नहीं करता।
जी।
तो ऐसा आदमी व्यापकता को लेकर सोचता है, चैरिटेबल होता है, काइंड होता है, लोगों की बड़ी मदद करता है, लेकिन कई बार उसे उसका रिटर्न नहीं मिलता।
बिल्कुल सही बात। कुंभ राशि के जातकों के लिए एक बात बहुत अच्छी बताई है कि शनि तो उनका स्वामी है, लेकिन शनि और स्वामी होने पर भी सूर्य से उनका तालमेल बना रहता है। कुंभ राशि के जातक प्रयास बहुत करते हैं, अपनों के लिए बहुत कुछ करना चाहते हैं और बाहर वालों के लिए बहुत करते हैं, और कहीं ना कहीं यही बातें उन्हें नुकसान भी देती हैं, लेकिन वो इस बात की परवाह नहीं करते हैं, आगे बढ़ते हैं और अपने जिस तरीके से उनका एटीट्यूड है, चैरिटेबल एटीट्यूड, कि मैं सबके लिए करता चला जाऊं, यही उनकी एक बहुत ही अच्छी बात है। कोई नेगेटिव थॉट्स अपने दिमाग में नहीं रखते और सबके लिए आगे बढ़ते चले जाते हैं। अब बात करेंगे मीन राशि के जातकों पर कैसा रहेगा सूर्य का प्रभाव, आइए जानते हैं।
मीन राशि जो है इसका स्वामी है बृहस्पति, और लेकिन इस राशि की कुछ और झंझट भी हैं।
जी।
झंझट जैसे कि ये जो राशि है वाटर साइन है, इसका ड्यूअल स्वभाव है, तो सूर्य अपनी कुछ जो है चमक खो देता है यहाँ पर।
जी।
तो इसका तात्पर्य, इसको अगर इंटरप्रेट करें तो ऐसा हुआ, ऐसा व्यक्ति बहुत कुछ करता है, उसे रिटर्न नहीं मिलता। ये जैसा हम पहले बोल रहे थे, ये भी एक स्थिति है। कई बार उसका इस्तेमाल हो जाता है, ऐसा कि आपका इस्तेमाल किया लोगों ने, तो वो इस्तेमाल भी कौन करते हैं, अपने ही लोग करते हैं, अपने लोग इस्तेमाल कर लेते हैं, तो यह एक कष्ट हो सकता है।
जी।
लेकिन चूंकि ये राशि जो है कल्मिनेशन की राशि है, बारहवीं राशि है। तो बारहवीं राशि में अंततः आदमी को समझ में आ जाता है कि यार इस दुनिया में हम देने के लिए आए थे, हम लेने के लिए नहीं आए थे। तो फिर वो उस झंझट से निकल आता है। लेकिन सूर्य यहाँ पर कभी कभी हेल्थ इश्यू देता है, वो भी स्पेशली ओल्ड एज में जाके ऐसा होता है।
तो कहीं ना कहीं हेल्थ इशू दे सकता है मीन राशि के जातकों के लिए। कहीं ना कहीं कुछ सामान्य चीजें भी रह सकती हैं और नकारात्मक चीजें भी बनी रह सकती हैं उनकी राशि पर। थोड़ी परेशानियों का सामना उन्हें भी करना पड़ सकता है। बस वक्त है, ध्यान रखना पड़ता है छोटी-छोटी बातों का। इस कार्यक्रम में, इस विशेष कार्यक्रम में आपने जाना कि किस तरीके से 12 राशियों पर रहता है सूर्य का प्रभाव। कुछ राशियों के लिए तो एक सकारात्मक प्रभाव देता है और कुछ के लिए ये नकारात्मक प्रभाव देता है। सूर्य का प्रभाव अच्छा भी रह सकता है और थोड़ा सा खराब भी रह सकता है। जरूरी है थोड़ा सावधान रहने की। बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका। यार, life is all about achieving your goals, being a ambitious person and doing whatever you feel like. कहते हैं ना, जो मन में आए वो करना चाहिए, चीजों की परवाह नहीं करनी चाहिए और साथ ही साथ हमेशा मुस्कुराते रहना चाहिए। आज हम मुस्कुरा रहे हैं क्योंकि आपका इतना प्यार हमें जो मिल रहा है, हर दिन हमारे सब्सक्राइबर्स बढ़ रहे हैं और ये प्यार ही है जो हमें आगे बढ़ा रहा है। मैं चाहूंगी कि ये प्यार हमें आगे भी बढ़ाता रहे और हम हर वक्त नए नए विषय के साथ आपके समक्ष आते रहें। अपना प्यार हमें दीजिए, सब्सक्राइब करिए, लाइक करें और शेयर करें आपका अपना Ajai Bhambi Channel. इसी के साथ मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार।
एस्ट्रोलॉजी की सटीक जानकारी के लिए विश्वविख्यात एस्ट्रोलॉजर Ajai Bhambi के यूट्यूब चैनल ABC चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करें। लेटेस्ट अपडेट के लिए बेल के बटन पर जरूर क्लिक करें।